अगर आपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा होगा फिजिक्स वन का तो जाके सबसे पहले पहला वीडियो देख लेखी कि पहला वीडियो अगर नहीं देखोगे तो यह कुछ समझ में नहीं आने वाला कोई मतलब नहीं है तो पहला वीडियो जाके देखे अच्छे से समझ तो आप दूसरे वीडियो प्याओं अगर पहला वीडियो समझ में नहीं आरहता तो सबसाइन दाइंशन एक के हम रोटेश्चन डाइनमिक कर कर तो आज जाएगा तो अचुन इस कंटिटील को माइनिटिटüs और डिरेक्षन दोनों की जड़त पढ़ती है जिस quantity को magnitude और direction दोनों की जरुद पड़ती है ऐसे quantity को क्या बोलते हैं कमेंट्स में लिखो मैं देख रहा हूँ जल्दी जल्दी लिखो लिखो मैं देख रहा हूँ ऐसी quantity को क्या बोलते हैं vector quantity तो मैंने उस दिन बता दिया था कि angular displacement angular velocity, angular acceleration ये सब क्या है क्या है बताओ vector quantity तो आपके मन में question आ रहा हूँ सर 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 आप confuse कर देते हो आपने बोला था vector quantity vector quantity magnitude है direction कैसे find करें सर चलो हम ये समझ लेगी कि ये ऐसे गूम रहा तो इसका magnitude 3 meter per second velocity होगा acceleration 3 meter per second square होगा जो भी चीज़ होगा बट सर हम direction कैसे find करेंगे सर कंफ्यूज कर रहे हो तो टेंशन मतलो अक्रदीब सर है solve करते हैं आप comments में हस रहे हो तो मेरे साथ रहो live chat में जैसे से मैं हसा रहा हूँ समझा रहा हूँ वैसे answer देते रहो तो अब मैं ये clear करने वाला हूँ समझाने वाला हूँ कि हमें magnitude तो पता चल जाता है हम direction कैसे find करेंगे कि vector quantity के लिए दो चीजे चाहिए magnitude as well as बोलो comments में क्या थी है direction तो जैसे मैंने यहाँ छोटा सा डाइग्राम बनाए है हमेंने लिखा है angular displacement angular velocity angular acceleration equal to vector quantity मतलब ये तीनो quantity कों सी है vector quantity तो मैंने पहली बता दिया कि vector quantity अगर कोई भी quantity vector है तो उसको क्या चीए magnitude as well as direction में बार बार बोल रहा हूँ कि जब बार बार आपको recall होते ही जाए तो मैंने यह छोटा सा एक छोटू सा डाइग्राम बनाया है तो डाइग्राम में आप बताती है कि आप direction कैसे find करोगे तो direction find करने के लिए मैंने यह अच्छे से लिखा है by using right hand thumb rule direction कैसे find करेंगे by using right hand thumb rule अब मानलो अच्छे सा समझना दोस्तों अच्छे से कोई भी topic skip नहीं कर रहा हूं कि सब चीज़ा आपको recall होता जड़ उल्टा मैं जादा ही करवा रहा हूं तो मानलो यह एक्सिस है इस एक्सिस को मैंने right hand में hold किया कर लिया कमेंट्स में लिखो समझ में है आप लोग भी सब लोग ऐसे करोगे मेरे साथ करते जाओ तो सबसे पहले आप इस एक्सिस को right hand में hold करोगे किया की ने किया फटावट बताओ आपको भी करना है pencil पेंट जो भी आपके हाथ में ऐसे करोगे और right hand में hold किया hold करने के बाद हम क्या करेंगे thumb को बाहर निकालेंगे thumb को बाहर निकाल लिया बदाबद आपको कमेंट्स कर लिया तीन सेकंड का टाइम दे रहा वान टू थ्री हाँ कर लिया चलो थम को बाहर किया और यह finger भू कर लिया मतबब इसे hold कर लिया तो अब ध्यान दे रहा है अच्छे से ध्यान दे रहा है यह marker को में side बें रख देता हो कि मुझे परेशान कर रहा है दोनों हातों से एक हात खाली रहा तो ज्यादा मचाए मिखें तो दो मैंने इस मारकर को अपने राइंट में किया मारकर मतलब समझे कर लिया यहां बताता हूं सब्रक मरें कोटांच कर लिया राइड हैं मुख् 5 का मोड मीख बूंत है घूंट बूरा तो गोटीस है इंडिकेट दी बताओ motion of particle curl finger indicate the motion of particle curl finger बता रहा है कि particle का motion कोन से तरब है यह हमारा axis curl finger क्या इंडिकेट कर रहा है motion of particle motion of particle and thumb indicate the direction of particle direction angular displacement मालों अब यह गर मुझे angular displacement की बात करूँ तो मुझे किसका direction बता रहा है direction of angular displacement direction of angular displacement और बताओं ध्यान दो हमने क्या किया बताओ marker को अपने right hand में hold किया curl finger क्या indicate कर रहा है कि particles ऐसे move हो रहा है motion of particle thumb indicate कर रहा है angular displacement की बात करो और thumb indicate कर रहा है direction of angular displacement direction of angular displacement अब देखो बहुत लोग को ऐसे नहीं घूमना है अईसे गूमना है ऐसे जाना है अब particle बोल रहा भाई ऐसे बहुत चक्कर काट लिया अब दूसरे का चक्कर काट हूँगा अब तो particle ऐसे जा रहा तो मैंने अब ऐसे कर लिया यह हमारा axis axis particle का motion इस side है तो मैंने ऐसे कर लिया अब thumb मेरा कहां चला गया इंडिकेट दी डिरेक्शन ओफ एंगूलर displacement इस समय थम्प कहा है invert इंवड थम्प इंडिकेट दी डिरेक्शन ओफ एंगूलर displacement तो गाई समझ में आ गया हुआ एक बार और दोनों चीजे समझाता हूं क्यों सब्सक्रेश्य कि अगर हम फाइंद कर सकते हैं अब मालो पार्टीक्ल्स अइससे गूंग नेशा कि अभन चैल आगए अंदर की तरव थे ख़क्सिंगेट्ट मोस से अ हुआन एक कर रहा है newspapers और दो आब लगए तो नहीं समझ में हो अभी घर अधॉड यहां अगहाँ बहुत लोग вд प्लीज आईस कॉंटेक्ट ऐसा लगना चाहिए कि हम घर पर ही है मैं आप इसको देख रहा हूं मैं आपके लाइट को देख रहा हूं कि समझ रहा होगा आप क्या-क्या लिख रहे हो वह कहां देख रहा हो आपके साती हो देखो मेरा रिप्लाय आए लगा भी तो गाइस यह स रिलेशण बिट्विन रिलेशन बिट्विन वीन रिलैशं बीटैंण बीटिं कि वी होता है वाइटा अफटार आपैत लिनेर वहलसेची डी आ गया होता है रिटार फहल् variety अर ऑल्या बंचू पता है लिनेर वेलार खंटि अहां जैस स्ब्हा हों कि शजी जेंजघ ऑर टा तो उसको define करने के लिए किसका help लगता है बताओ फटक से किसका help लगता है मैंने एक छोटा पीन मैंने ऐसे rule बताए थे आपको याद होगा नहीं याद होगा तो जाके फिर से recall कर लो उसको समझ लो अच्छे से अगर मुझे linear velocity को define करना है तो मैं define कैसे करता हूँ displacement upon time कैसे define करता हूँ displacement upon time तो displacement वाला एक formula तो जो आपको पता होगा we know that शिवा कमेंट्स में हस रहा है तेजस आप भी हस रहो तो हसते रहो ऐसी और बाकी लोग भी हस रहे है कि देखो शिवा कमेंट्स आया लाइचेट पर देखो we know that we and यह क्या हमारा angular velocity तो velocity को मुझे define करने के मुझे किसका help लेना पड़ता है बताओ बताओ किसका help लेना पड़ता है बताओ जल्दी यह देखो as equal to r theta देखा था मैंने बता दिया यह सब कि यह formula अगर नहीं होगा तो समझ देना अच्छे से as equal to r theta अब आर कि डिफ्रेंशेट बोट कि साइट्स विथ रिस्पेक्ट टी विथ रिस्पेक्ट टी अब डिफ्रेंशेट करता हूं मैं ds by dt और d theta by dt यह formula अच्छे से याद कर लेना यह formula अच्छे से याद कर लेना समझ लेना कि अगर मुझे अगर मुझे अंगुलर वेलोसिटी याद रखो एंग स्वारी अंगुलर डिस्प्लेस्मेंट अंगुलर डिस्प्लेस्मेंट वन मल्टिप्लाइब है कॉंस्टन डिस्प्लेस्मेंट अगर मैं अंगुलर अंगुलर डिस्प्लेस्मेंट को कॉंस्टन डिस्प्लेस्मेंट करता हूं दिनकों क्या मिलेगा तो मुझे मिलेगा लीनिए डिस्प्लेस्मेंट धूमार ने लीटां यह से ओके तो व्हें अंगूलर डिस्टलेस्मेंट मॉल्टी पए वाए कॉंस्टन्स देट लिए तो हमें क्या मिलेगा लिनियर डिस्प्लेस्मेंट तो गाई मनें से बता दिया इसको देखे लेना फॉर्मुला कैसे आया जब तो र को ऐसे मंट्प्लाइब करूँगा को मुझे मिलेगा लीनियर डिस्प्लेसमेंट तो डिफ्रेंशियेट गोड साइड्स रिस्पेक्ट टाइंग आप पीर इसे बाद हर चीज का करता है मुझे बताना पड़ता है लिमिट कहां तक का पर आनिसन टाइम की बात कर रहो है तो मुझे लगाता हूं तो से मुझे मुझे निसनट लिमिट फिया उडैको लगबग नेरल हुबलวट क्या लेंगेटर अरह विछ taking limit taking limit on both sides differentiate both side with respect to time differentiate both sides with respect to time taking limit on both side limit at any instant of time की बात की तो लिमिट का भी जो दायरा होगा जो दायरा होगा वह लगबद 0 के बराबर ही होगा तो डेल्टा टी टेल्स टू जिरो कि बी एस अपाउंड बी टी एक्वल और इस अपाउंड तो आप देखोगे कि हर जगा रेडियस वेक्टर क्या होता है सेम होता है तो आर इसको बाहर निकाल लिया लिए डेल्टा टी टेल्स टू जिरो मैंने बताया कि एक एक चोटे पार्टिकल्स की बात करो तो वहां टाइम का लिमिट भी क्या लूँगा मैं जीरो लूँगा अब यहां क्या है डी ठीटा बाई बीटी ओके तो अब सबको पता होगा ध्यान देना चेंजिन चेंजिन लीनियर डिस्प्लेस्मेंट विद्रिस्पेक्ट्टू टाइम बताओ क्या होता है जल्दी बताओ क्या होता है कमेंट से बताओ मुझे मैं नहीं बोलूँगा बोलो मैं नहीं बोलूँगा मैं बोल दिया पहले मैं चुपर होंग एक सेक्ट अच्छा ब अब यह बताओ यह क्या है बताओ ogram चेंज इन गूलर डिस्पस्मेंट इतरा इट है इसको संब हैं एड हैं यह क्रोफ हो चुका यह वर मैं तीपलğa कॉंस्टंट डिस्टंस इन्ट यूरोट भाइट अगर मैं आप किसके साथ करूंगा बताओ जल्दी बताओ जल्दी कमेंट्स वेक्ष के साथ मैं जल्क मिलेगा पर इसे टो गाई एक बार और मैं समझाता हूं फिर मैं इसको रफ करूगा फिर मैं बताओ ऑगा कि अगर मुझे वी मतलब क्या होता लीनेर वेलसेटी को किससे डिफाइन किया जाता है लीनेर डिस्प्लेस्मेंट से तो यह बता चुगा हूं मैं इसको देख लेना अच्छे से तो फॉर्मुला है अब एक लिमिट देना पड़ता एक दायरा देना पड़ता इसले मैंने लिमिट अफलाइ किया और लिमिट भी छोड़े पार्टिकन बात करो है इसले लिमीड भी कैसा होना छीए छोड़ा होना चाहिए तो लिमिक डैल्टाटी तेंसजों जीरो और चेंजिन लिदेटाटी टेंसजों जिरो अब है । चेंज़िन लीनियर डिस्पेस्मेंट विद रस्पेक्ट्टू टाइम लीनियर वेलोसिटी चेंज इन ऑ डीप्सप्णूर्ड दीश्पेट्ट डाइम चेंज इंगलर डीश्पेट्ट्टू दैंट क्या गुलर वालसिटी तो गाई ये समझ में आ चुका होगा आगर नहीं समझ मेह नाकिकार स्कोर बार बार दीतों मैं यह रख को तो और फिर आगे वाला मिट्रकुट है जैने कि अदर में मैं खराब हो रही है कि यह कमेरा ब्र हो रहा है कि अभे का अब दूसरा विलेता है रचिट स्न्धर वीड विकंत。 डाय बॉस्क फोर्चे डेशन की समझे लेशन की बात कर रहे हैं बहुत कि आल ने olm यहीं पड़ारों मैं के मतलब लीनियर एकशलरेशन अब पहले अएकशलरेशन ब बोलते हैं ती यह चीजों कि जो अध्य को प्रत लाइब उसकी यूजिए यूज किabe repart रहुआ रहा है जो फटो लीनियर एक्सलेरेशन आलफा अलपा मतलब क्या था बताओ अलफा था अमारे अंगुलर एक्सलेरेशन अप्धिश से लिनियर एक्सलेरेशन को डिफाइन करने के लिए हम किसका हल्प लेते थे वेलोसिटी का तो मारे पास ऑल्रेडी फॉर्मुला बन चुका है तो हम लिखेंगे वी नो डाट वी नो डाट वी एक्वल टू आर ओमेगा अगर मैंने बता है कि मुझे इसको डिफाइन करने की किसकी जगत पढ़ती है वेलोसिटी को इसलिए मैंने कौनसा फॉर्मुला लगा दिया वेलोसिटी का आप सेम चीख मेरे काल से आप मेरे सॉल करने से पहली आप कर दोगे करो फटा-पट एक दो सेकड़ डाइं दे रहा हो अपको जलो झालो जलदी और मुझे कमेंट्ट में बता मेरा हो गया मीरा हो गया चलो फटा-पट बता चलो वारना थे सगे टेशना डे रहा हूं 1 टी 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 हो गया? अरे बहुत लोग ने कर दिया differentiate both sides with respect to time dv by dt, r constant ने इसको बाहर निकाल लिया dv by dt अब मैंने बोला कि मुझे limit apply करना पड़ता है पर छोटे particles की बात करो तो limit भी कैसा होगा limit का दाइरा भी लगबख 0 के बराबर ही होगा तो taking limit on both sides दोनों side क्या apply करना है? limit limit apply करो, limit delta T tends to 0 dv upon dt r limit delta T tends to 0 अब ध्यान दो आब मुझे बताना बटा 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 पर टाइंग चेंज इन वेलासेटी पर ये टाइंग क्या होता है? चेंज इन वेलासेटी पर इन टाइंग अल्पा लेक्टा होता है? लीनियर एक्सेलरेशन होता है यहां relation बता दिया था कि जब हमी constant constant radius vector constant distance को किसके साथ बाद करेंगे angular displacement के साथ then हमें क्या मिलेगा linear displacement फिर हमने यहां find किया if you multiply constant distance constant distance को किसके साथ multiply करेंगे angular velocity के बाद साथ then we get linear velocity here when constant distance multiply by angular acceleration angular acceleration then we get linear acceleration टीन एक दो तीन वन नाड मूड तीन मैंने बता दिया गाइस तो आपको सब्सक्राइब करते रहो मजह आ रहे कि नहीं आ रहे कैसी पक रहे हो बाई इस चीज़को न मुझे पता पकाव मारता है बटका अकर आप समझो के नहीं सब्सक्राइब करना है जैसे बोलते हैं कि वह पता है कि इसको इससे बहुत ज्यादा प्यार है इसका ट्रेक्शन इसके साथ ही अगर इसको कि इसको डिफाइन करना है जैसे बोलते कि पतनी हर्धांगी नहीं होती है कि पतनी हाँ पतनी अर्धांगी नहीं इसको पता उटीलिक्स swip बारे रोब पता नहीं डविट्विन अगूलर अगर लीनियर लीने एक्सेलरेशन को मुझे टुर्पाइब दरना तो मुझे इसको बताना इसलिए मुझे किसका formula लिखना पड़ेगा क्योंकि जब भी मैं लिखता हूँ change in velocity per unit time लिखता हूँ तो इसके मैं लिखता हूँ तो इसके मैं velocity का formula नया वाला formula यूज कर लिया differentiate किया differentiate करने के तो मैंने दोनों side क्या अपलाई किया limit apply करने के बाद change in linear velocity with respect to time क्या होता है linear acceleration यह दोनों हो चुका है एक screenshot ले लो अच्छे से दिमाग में screenshot ले लो और लिख भी रहे हो गया तो मैं इसको rough करता हूँ और second part पर भी जाता हूँ तो दोस्तो circular motion का जो मैंने अब भी पहले वाला part करवाया circular मतलब rotation dynamic का जो पार्ट अभी करवाया तो आपने अच्छे सा समझ लिया होगा अब मैं circular motion को जैसे आपको पता है circular motion की दो बाट होते है UCM uniform circular motion यह आपने 11 में किया हुआ है uniform circular motion and non-uniform circular motion uniform circular motion and non-uniform circular motion अगर मैं definition पूछू तो आप बोलोगे the motion in which the motion in which speed is constant the motion in which speed is constant those motion we call as a uniform circular motion जिसके अंदर speed constant होता है उसको बोलेगे uniform circular motion और जिसके अंदर speed constant नहीं होता है उसको क्या बोलेगा non-uniform circular motion एक बार और define करता हूं क्यूंकि आगे चीछी छुपा कि रखता हूं बात में देखना पहले बद देखा the motion in which speed is constant तो उस motion को क्या बोलेगे uniform circular motion और जिसमें speed constant नहीं होता है उसके क्या बोलेगे non-uniform circular motion the motion in which speed is constant those motion we call as a uniform circular motion the motion in which speed is not constant और उस motion को क्या बोलेगे non-circular non-uniform circular motion non-uniform circular motion तो बट मनें यहां क्या लिखिया दियान देना अच्छे से the motion in which speed is constant speed start में लिखा है the motion in which speed constant and velocity variable velocity variable क्या बोलेगे सर पसार है सर वाइसे विजिक्स इतना हाट समझ में आता है आप बहुर गुमा रहे हो कोई the motion in which in which both are variable both are variable variable मतलब चेंज बार बार चेंज हो रहे है बार बार क्या हो रहा है चेंज हो रहा है कैसे हैं अम आप लो चलो यहां बताता हूं कि यह हमारा सरकल है यह हमारा क्या है सरकल है सब्सक्राइब दूसरे एक्जांपल मस्क्वाल एक्जांपल लेते हैं फैन ओपर फैन दिखाई देरा फैन को यह पकड़के मैं चलता हूं तो मालो फैन चलना स्टार्ट हो गया है तो जो चलता है तो किसी जाता चाहता है तो और पर चलाना है कि कोई पीप में चलता है तो कैसे जाता स्ट्यांट आप और आपको पता है आपको ये चीज पता है कि वैलोसिटी कौन सी कौन्टीटी है वैक्टर कॉंटीटी तो मैंगीटिट एस वैल इस दिरेक्शन तो मैंगीटिट तो तो अपनी तरफ बीचेगा पड़ वह जाएगा कैसे फिर ऐसे फिर ऐसे तो हर जगा direction क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है तो आपको पता है मैंने फिर से बता दिया velocity यह क्या है? Vector quantity है जिसके अंदर magnitude वो तो constant है थ्रीके speed में ही घूम रहे है पर magnitude के साथ Direction क्या हो रहा है Change हो रहा है इसलिए velocity क्या होता है Variable होता है Vector quantity क्यों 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 क्या होता है Vector quantity के लिए 2 चीजे चाहिए magnitude as well as Direction तो Tabii मेंगनिट्यूट्ट्ट्ट्ट्री में इस्लिए आगे हो चंज हुग थारत स्वेक्ट्रेवा निए इस तो मैंनिट्टूट तो सेम है पर डिरेक्शन क्या हो रहा है तो अगर डिरेक्शन चेंज होगा तो वैलोसिटी भी क्या होगा वैरी होगा इसलिए दिर्फीड बढ़ रही है तो बताओ कौनसा कौनसा सर्कुलर मोशन नौन यूनिफर्म सर्कुलर मोशन देखो डिरेक्शन वो चेंज उसके अंदर भी होगा तो वैलोसिटी वैरियेबल है बट इसके अंदर स्पीड भी दिरे दिरे चेंज हो रहा है स्पीड भी क्या हो रहा है जब फैन मैंने स्टार्ट किया जब प्रॉपर फार्म में आ जाएगा तो क्या जाएगा यूनिफर्म सर्कुलर मशर्म पर जब मैंने फैन स्टार्ट किया या फैन बंद किया तो स्पीड इंक्रीज होती है और इसलिए वहाँ वैलोसिटी और स्पीड दोनों वैरी होता है और ऐसे कंडिशन को हम क्या बोलते हैं कि दमोशन इन विच बोट आर वेरियोबल स्पीड एस वैल एस वैलोसिटी पता चोग रहा है ना मैंने फैन स्टार्ट किया फैन स्टार्ट करने का तो पहले दीरे दीरे बढ़ता है तो स्पीड अलग अलग है क्योंकि इसमें दो फैन जब कंटीनू एक ही स्पीड में चल चेंज होगा पर इसके साथ स्पीड की फैन जब स्टार्ट करते हैं और फैन हम जब बंद करते हैं उसके इंदर कौन सा मोशन होता है नौन यूनिफार्म सर्कुलर मोशन समझ में आया एक दो एक्जांपल आप अपने मन से कमेंट से फटापर लिखो मैं देख रहा हूं च सब्सक्राइब करते हैं यूनिफार्म सर्कुलर मोशन में और फिर से बता रहा हूं यूनिफार्म सर्कुलर मोशन में कि क्यों है पिर से बार बार रुट रर्कॉल कर रहा हूं क्योंकि दिर्यक्षण क्या और कर्योंक्त और इसके अंदर इसके डिर्यक्षन भी चैंज हो रहा है इसल्имлекतु अब हमने वगना स्दिंफार्म इसक्र देशी कि बात कर लिकर लुक् rectangle होता है speed UCM में constant नहीं है अब बैए एक बंदा रह गिया है कौन सा रह गिया है बताओ speed हो गया velocity हो गया acceleration की बात अभी नहीं ही है अब मैं बोलूँगा मैंने आप question mark किया हुआ यह question mark आपकी लिए फड़ाग से बताना आप circular motion is always an accelerated motion circular motion is always an accelerated motion यह क्या है sir आपने बोला कि uniform circular motion में speed क्या होता है constant होता है जब initial और final speed same होगा तो acceleration तो zero हो जाएगा acceleration ज़रो हो जाएगा तो मतलब वहाँ acceleration तो नहीं होता क्योंगे आपने क्या बोला कि uniform circular motion में speed कैसा होता है constant तो एकी speed से फैं गूम रहा सबसे पहली बात एक्सेलेरेशन दो तरह की एक्सेलेरेशन और दूसरा टेंजेंशलेरेशन को समय महता है ऐससे को समझ में और क्या मुन है कि एक्सेलेरेशन की गारेशन में होने क्या इ olmuş और final acceleration speed तो से में तो acceleration तो यहां होना नहीं चाहिए था UCM में uniform circular motion में तो नहीं होना चाहिए था बट होता है acceleration होता है क्योंकि यह question mark मैंने आपको दिया है पड़ होता है कि नहीं होता है नहीं होता है बता दिये तो अगर आपको कैसे लग रहा है आगे बताता हूं acceleration को दो पार्टे डिवाइगी एक सेंट्रीपीटल एंड दूसरा टेंजिंशियल सेंट्री पीड़ और टेंजिंशियल रोडेंजिंशियल ध्यान देना सेंट्रिपीटल पार्टिकल को सेंटर की तरब घीच के रखने में मदद करता है आज आजा आजा जो पार्टिकल सीधे जाता है उसको अपनी तरफ भीचता है यह इसे करके उस सर्कुलर मोशन बनाता है और टेंजिंशल एक्सेडरेशन स्पीड बढ़ाने या कम करने का काम क स्पीड को इंक्रीज करता है या तो स्पीड को डिक्रीज करता है एक्सेलरेशन सेंट्रिपीडल एंड टेंजिंशल सेंट्रिपीडल क्या करता है कहां करता है कहां उसको घीचता है सेंटर की तरफ ट्वर्ट सेंटर और टेंजिंशल क्या करता है टेंजिंशल याद रखा रहाद है centripear and Tangential sentripear क्या करता है center के towards उसको attract करता है अपने तरह किभी कोई particle सीदे जाना चाहता है तो उसको अपनी इतरह वीश्चने काम गोल करता है centripetal acceleration और जो दुसरा acceleration टेंजेंशियल तेंजेंशियल क्या करता है यह particle सथे the band टेनिकरीज करेगा या तो कि इंकरीज देखें अब मैने कुछ दिख्राओं अच्छे थे लो उनिफार्म ससे मजटर स्पीड कॉंस्टन्ट और वैरिअट्डि नॉनिफार्म से ऐन यह श्यूद्द में है यहां कुछ लिखा हुआ है अब ध्यान, अच्छे से ध्यान देना कि सेंट्रीपितल का काम किसले होता है फिर से बता रहा हो कि हां ट्रेक्ट करता है और तंजेशियल क्या करता हैoute a to तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मुशन स्पीड कम ज्यादा होता है नहीं होता न तो स्पीड जैसे फैन 3 के स्पीड पर कंटीडियू चलना स्टार्ट हो गया तो वहां टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की ज़रत पड़ेगी नहीं पड़ेगी इसलिए टेंजेंशियल में टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की ज़रत होती है कि खेंगे इस follower स्पीड उसमें कम जाता करना पड़ता है इसलिए टेंजेंशियल एक्सेलरेशन इस नॉन इक्वल चिरो अब बाइस asi की तरफ हम desapसी घीच के रखना अच्छे से हैं, नेट रिजल्ट क्या निकला है được । दो तरह के ध्यां दो डट रिजल्ट और यहीं निकालते हैं अनग डू एक्सेलरेशन डेट रिजल्ट 아닌 11 ket अब यहां यहां इस्पीड नहीं तो आपको पता चल गया इसमें तो और इसमें तो आइए इसमें तो आइए और इसमें भी एसलेरेशन दोनों में होता है और इसमें अपसार करेंगे तो आपने पर दूसरा इक्सलरेशन है जो सेंटर की तरफ घीच के रखता है इसी लिए A net equal to AC और यहां तो यही होगा कि यहां दोनों चाहिए यहां यहां रिजल्ट का लिख लेगा बताओ A net equal to under root एक में बारकर नहीं चाहूं बड़ार बारकर A net बताओ पहले लिख के बताओ क्या होगा यहां तो कुछ 0 नहीं है ना यहां स्पीड कम जादा करना है तो यह भी चाहिए और यहां यहां कोई 0 नहीं है और यहां 0 यह है कि यहां स्पीड कम जादा नहीं करना है इसलिए दोनों में डोनों में क्या acceleration है इसलिए circular motion is always Energizer इसलिये जर्गुलर मोशन क्या होता है एकसलेड़ेट बीशन मेरे काल से आपको ये बाट अच्छे से समझ में आगे हैं लिए पिल पताना चाहता हूं कि बस स्पीड कम जाद कब होता है प्रैक्स को कम जाद करने का तो पहले किसमें और इसमें जरूती हुआ होता इसलिए जिरो होगा क्यों यह सब बहुट सारी यह वाले टॉपिक ना यह सब पहले हुआ है बोलें कि यह सब पहले हुआ है तो अच्छे थे समझ लो ओके राफ करता हूँ मैं और बोलो मज़ा आ रहे हैं चो फालता है कि मज़ा रहे हैं और डियों है और कमेंट पर लिक रहा है मुझे पता है रहा है अलब कराब होगा सुबस वोड रहे हो हां सुबह उटके बस यही खोला करो हमारे बहाने फोन सबको मिलने लगा है जो पैरंस फोन दे रहे लगे उसका फायदा कुछ और मत उठाए यही देखो और कुछ मत देखो आ पैरंस भी अराम से फोन दे रहे हैं कि सर ने वीडियो दिया है तो देखना ही पड़ेगा और इसका गलत फायदा मत उठाए हुआ पता चल जाएगा हमके घर पर दी कैमरा लगाएंगे आप सबके तो सर्कुलर मोशन का भी यह पार्ट होता है मैंने बता दिया अच्छे से अब कुछ एक चीज़े में बताता हूं कि वेंड यह भी थोड़ा एक्स्ट्रा है क्योंकि आपको जही नीट यह सब देना है तो यह सब चीज़े चोड़ी चोड़ी चीज़े समझ भाना चाहिए कि वर्न स्बीड इन्क्रीज डिक्रीज ओर यह कंप स्पीड इंक्रीज होता है कि इनक्रीज दिक्रीज होता है तो दिया देना एक points बता रहा हूं आख few वेलोशित के स्पीड अगर 40 km per hour की स्पीड से चल रही है but मैंने जैसे मैंने अक्सेद कर दिया और बढ़ा दिया तो स्पीड एंक्रीज हो जाएगा सब्सक्राइब और अगर चल रही थी और मैंने ऑसिटर से चल रहे और देदिया और देदीया तो जाएगा स्पीड इंक्रीज हो जाएगा स्पीड क्या होगा इंक्रीज हो जाएगा अगर वाइट चल रही थी और मैंने एक्सलेटर उसके अपोजी डिरेक्शन में गुमा दिया मतब कम कर दिया कि टति कम जाती हो आधा यह उन्हें आप ऐस में मां लो कि वासेटी कि ओर है ये जीज जो एक्सराइज करता होगा गेत लोंतर gör拜拜 अगर कोई भी चीज परपेंडिकुलर है तो वहां क्या होता है वहां जी रमालो जैसे आपने मूवी देखा है कार चल रही है खृष उड़के आके कार पर बैड़ गया तो कार वही रुप जाती है और चारोगरब से पुरे कार के सब काज बाहर तूटता आज आता है तो जा आपने देखा होगा तो सेम ऐसा ही है जैसे रूटीन लाइफ में जो चीजे होती वैसी सीखना है कि इस से देरेच्शन दें स्पीड इंक्रीज़स इस इफ बहुत आज आजिए अगर दोनों पर फैंडिकुलर रहे हैं तो पताओ क्या होने वैला है यह होने वाला है जीरो अगे तो गईस अच्छे से समझ में आ गया होगा मेरे रिखाल से और नहीं समझ में आ रहा होगा तो वीडियो को बार बार देखें कि मैं बहुतLOW-Slow जा रहा हूं UP hard अच्छ समझा रहा हूं। चलेगा टॉपिक आपको अच्छ vas Chill समझ बैया चाहीए अच्छ समझ में आ willstrip तो समझ में आ रहा होगा आपको अच्छे से बहुत मजा रहा होगा तो फिर से वही बोलूँगा कि अपना प्यार बरसाते रही है वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजे चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे जितना ज्यादा हो सके उतना चाहिए और हां लाइफ चैट में द यूसीयम में लिखना है कि क्या-क्या कॉंस्ट होता है क्या-क्या चेंज होता है द्यान से यूसीयम में टेंजिंशियल क्या होता है जीरो होता है कि नहीं होता है वो आपको समझ में आ तो लिखोगे यूसीयम में क्या-क्या कंडिशन चाहिए यूसीयम के लिए क्या कंडि इसके लिए और डेफिनिशन दोनों का डेफिनिशन लिख लो और वेन स्पीड इंक्रीज बीश और यह भी बता तो यह तीनों चीछ चाहिए कंडिशन फॉर यूजी अच्छ समझ में आरा कैसे इस चीजा आप पूचे बताओगे और फ्ली प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर जितना जादा हो सेके उतना जादा शेयर करें थैंक यू सो मच